राधे राधे मित्रों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि dev uthani ekadashi kab hai, क्या शुभ मुहूर्त है, व्रत कैसे रखें और व्रत का पारण कैसे करें, किस समय करें और dev uthani ekadashi में क्या खाना चाहिए और कैसे पूजा करनी चाहिए। अंत में हम आपको बताएंगे कि आप dev uthani ekadashi पर तुलसी जी का पूजन कैसे करें और साथ-साथ एक ऐसा अचूक उपाय जिसको करने से विष्णु भगवान और लक्ष्मी स्वयं आपके घर पर विराजित रहेंगी। तो अंत तक हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। सनातन धर्म में dev uthani ekadashi का विशेष महत्व है। dev uthani ekadashi Diwali के ग्यारहवें दिन आने वाली एकादशी को कहा जाता है। इस दिन देश भर में शादियों का सीजन इसी एकादशी से शुरू हो जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की जो एकादशी तिथि होती है, उस दिन भगवान विष्णु और समस्त देव चार महीने के बाद विश्राम से जागते हैं। इसलिए इस दिन जब देव उठते हैं तो इसे dev uthani ekadashi कहते हैं। इस दिन भगवान विष्णु की खास पूजा करने का विधान होता है और इस दिन शुभ कार्य भी किए जाते हैं। अब dev uthani ekadashi पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है? dev uthani ekadashi कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को कहा जाता है। यह 22 नवंबर 2023 की रात को ग्यारह बजकर तीन मिनट से शुरू हो रही है और 23 नवंबर 2023 की रात्रि नौ बजकर एक बजे ये समाप्त हो जाएगी। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार इस साल देवोत्थान एकादशी यानी dev uthani ekadashi का पावन पर्व 23 नवंबर 2023 को मनाया जाएगा। जो इस व्रत का पारण करते हैं वह अगले दिन यानी 24 तारीख को 2023 को प्रातःकाल छः बजकर इक्यावन मिनट से आठ बजकर सत्तावन मिनट के बीच कर सकते हैं। गौरतलब है कि एकादशी का व्रत बगैर पारण के अधूरा माना जाता है। dev uthani ekadashi में क्या खाना चाहिए? भगवान विष्णु को अर्पित एकादशी व्रत में केला, आम, अंगूर आदि, इनके साथ साथ सूखे मेवे जैसे बादाम, पिस्ता आदि का भी आप सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा सभी प्रकार के फल, चीनी, कुट्टू, आलू, साबूदाना, शकरकंदी, जैतून, नारियल, दूध, बादाम, अदरक, काली मिर्च, सेंधा नमक आदि इन सभी सामग्रियों का उपयोग आप कर सकते हैं। अब हम आपको बताएंगे कि dev uthani ekadashi की आप पूजा कैसे करें। पहला, dev uthani ekadashi के दिन सुबह जल्दी घर में साफ सफाई कर लें। दूसरा, पूजा करने के लिए एक चौकी पर भगवान विष्णु की तस्वीर या मूर्ति को स्थापित करें। भगवान विष्णु को चंदन और हल्दी कुमकुम से तिलक लगाएं, घी का दीपक जलाएं और प्रसाद भी चढ़ाएं। प्रसाद में आप कोई भी फल, सूखे मेवे या जो भी भगवान को चढ़ने लायक सामग्री हो, जो सात्विक हो, उसको आप चढ़ा सकते हैं। प्रसाद में तुलसी की पत्ती ज़रूर डालें और तुलसी की पत्ती को आप एकादशी वाले दिन बिल्कुल मत तोड़ना। चाहे तो एक दिन पहले आप तुलसी माँ से आग्रह कर सकते हैं, उसकी भी एक विधि होती है कि कैसे माँ से माँ का पत्र तुलसी दल लिया जाए। पूजा में व्रत कथा पढ़ें और भोग लगाकर आरती करें। व्रत पारण अगले दिन सात्विक भोजन के साथ करें। अब आइए मित्रों, हम आपको बताते हैं कि dev uthani ekadashi में तुलसी जी की पूजा कैसे करें। पहला, तुलसी के पौधे के चारों तरफ चार स्तंभ बनाएं। दूसरा, फिर उस पर तोरण सजाएं। तीसरा, रंगोली से अष्टदल कमल बनाएं। चौथा, शंख चक्र और गाय के पैर अवश्य बनाएं। पांचवा, तुलसी के साथ आंवले का गमला ज़रूर रखें। आंवला का पौधा लगाने का भी कार्तिक में बहुत विशेष महत्व होता है। छठा, तुलसी का पंचोपचार सर्वांग पूजा करें। सातवां, दशाक्षरी मंत्र से तुलसी का आवाहन करें। आठवां, तुलसी जी का दशाक्षरी मंत्र है श्रीम ह्रीम क्लीम एंग वृंदावन्यै स्वाहा। ये मैं आपको लिख दूंगी, आप इसको देखकर भी इसका मंत्र का जाप 108 बार कर सकते हैं। नौवां, घी का दीपक और धूप माँ तुलसी जी के सामने अवश्य रखें, उन्हें धूप दिखाएं। दसवां, सिंदूर, रोली, चंदन और नैवेद्य माँ तुलसी को चढ़ाएं। ग्यारहवां, तुलसी जी को वस्त्र अलंकार से सुशोभित करें। फिर लक्ष्मी अष्टोत्र या दामोदर अष्टोत्र का पाठ पढ़े। वह तुलसी के चारों ओर दीपदान करें। माँ को 16 श्रृंगार जरूर अर्पित करें। आइए मित्रों, अब हम आपको उस अचूक उपाय के बारे में बताते हैं जो dev uthani ekadashi के दिन करने पर आपके घर में स्वयं विष्णु भगवान और लक्ष्मी माँ की कृपा रहेगी, वह स्वयं विराजित रहेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, dev uthani ekadashi को सुबह सुबह 4 बजे उठकर आपको भगवान का नहा धोकर पूजन करने के पश्चात एक दीपक जलाकर उसको भगवान विष्णु के सामने रखना है, घी का दीपक। इसके बाद क्या करना है, पूरे घर में, आंगन में, छत पर और मुख्य द्वार पर, इन 4 जगह पर आपको दिया ज़रूर जलाना है dev uthani ekadashi में सुबह सुबह उठकर। हिंदू मान्यताओं के अनुसार जो dev uthani ekadashi है उस दिन अगर आप घर में दीपक जलाते हैं, वो भी देसी घी का, तो आपके घर में हमेशा सुख शांति और सौभाग्य बना रहता है। और साथ साथ में तीसरा काम आपको क्या करना है, आपको पीले या सफ़ेद रंग के वस्त्र धारण करने हैं और ये धारण करके ही आपको कोई भी पूजा अर्चना करनी है। और इस पूरे कार्तिक मास का और पूरी dev uthani ekadashi का सबसे महत्वपूर्ण विशेष उपाय जो आपको करना है वह है भगवान का नाम जप।
माला पर आपको 108 बार भगवान का, किसी भी भगवान का जिनको आप मानते हैं, आप उनका जाप कर सकते हैं। और 16 माला अवश्य करिए। अगर आप भगवान कृष्ण को मानते हैं तो किसी भी मंत्र की भगवान की आप 16 माला कर सकते हैं। इसको करने से आपके जन्म जन्मांतर के पाप मिट जाते हैं और आप भगवान के और समीप पहुंच जाते हैं। तो मित्रों, यह है dev uthani ekadashi 2023 की संपूर्ण जानकारी जो मैंने आपको इस वीडियो में दी है। यदि आपको ये ज्ञानवर्धक वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने सगे संबंधियों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। जय श्री हरि विष्णु, राधे राधे।